देखिए, एक नॉर्मल आदमी के लिए तो डाइट चार्ट बनवाना बड़ा कठिन काम है, है ना?
यस
डाइटिशियन महंगे हैं वैसे हमारे देश में, ठीक है, उनका भी बेचारों का पेशा है।
<laughs> यस,
तो उन लोगों के लिए क्या सलाह है आपकी जो डाइटिशियन के पास नहीं जाते, लेकिन कि ठीक है एक बैलेंस डाइट लेना चाहते हैं?
क्या राइट। तो पहले चीज़ तो आपको आ, ये रियलाइज़ करना चाहिए कि ऐसे एक डाइट, एक सुपर फूड, एक सुपर डाइट नहीं है, राइट। हर जगह का वेरिएशन होता है। पहले चीज़ तो आप जो खाओ आपको टेस्टी लगे, राइट।
ओके।
ऐसा अननेचुरल ये सब चेंज मत करो क्योंकि वो सस्टेनेबल नहीं, आप वो अफोर्ड नहीं कर पाओगे। आ, फिर उसको खा के फिर नहीं मज़ा नहीं आया, फिर एक कचौरी खा खा जाओगे, एक समोसा खा जाओगे, वो बिहेवियर आपको सी आप विल पावर पे डिपेंड मत करो, एनवायरनमेंट को चेंज करो, राइट। मतलब पहली चीज़ तो आप जो अच्छा लगे उसको खाओ, पहले रूल तो वो है। एंड और वैसे भी आपका गट और वो डाइजेशन, आपका जो ट्रेडिशनल फूड है वो मैक्सिमम ली बेस्ट लो रिस्क उसी से है। जो ट्रेडिशनली आप खाते हो वो खा लो, राइट। सेकेंड चीज़, उसके बाद पहले आप अपना पूरा लाइफस्टाइल, आपका जितना एनर्जी चाहिए, आपका जितना एक्सरसाइज कर पाते हो उसको देखो। आपका वज़न बढ़ रहा है या कम हो रहा है। अगर बढ़ रहा है तो आपको कैलोरी कम करनी है, राइट। अगर आपका वेट कम हो रहा है तो आपको कैलोरी इंक्रीज करनी है, राइट। ऐसे दोनों दोनों चीज़ होती है, राइट। तो पहले आपका इंडिविजुअल कैलोरी नीड का ये कैलकुलेशन ऐप आपको छोड़ दो, बस वजन को देख लो, राइट। वजन बढ़ रहा है तो आपको कम करना है, राइट।
सिंपल है।
सिंपल चीज़ है, राइट।
हम्म।
वजन कम होना कैलोरी रेस्ट्रिक्शन से ही होता है और किसी से नहीं होता। एक्सरसाइज से वेट कम नहीं होता, ये चिया सीड पानी में डाल के पीने से नहीं होता, बस कैलोरी कम करना और कुछ नहीं है।
कुछ नहीं। हाँ, मतलब मुझे कैलोरी कम करनी है, सीधी बात।
सेकंड चीज़ तो यही है।
ठीक है।
तीसरी चीज़, उसके बाद आपका फैमिली हिस्ट्री देखो, राइट। आपका डायबिटीज़ रिस्क है, कार्डियोवैस्कुलर रिस्क है। अगर आपका फैमिली में डायबिटीज़ रिस्क है तो आप थोड़ा रिफाइंड कार्बोहाइड्रेट्स से दूर रहो, मतलब कम करो। मतलब ये नहीं कि अगर आप इतना चावल खाते हो तो थोड़ा थोड़ा कम करो, राइट। डेली थोड़ा कम करके आ, आ, थोड़ा मिलेट्स ऐड कर लो, राइट, जिसमें फाइबर ज़्यादा है, राइट। अगर आपके फैमिली में हार्ट डिजीज़ है तो आपका फैट कंजम्पशन का थोड़ा केयरफुली रखो, घी भी थोड़ा कम कर लो, राइट। इंटरनेट में देखेंगे घी सुपर फूड है, अरे अरे घी नॉर्थ इंडिया का ट्रेडिशनल फैट है, <laughs> राइट। इंडिया में इतने सारे फैट हैं। अगर बंगाल में जाओ तो सरसों का तेल सुपर फूड है, केरला में कोकोनट ऑयल सुपर फूड है, तमिलनाडु में तिल की तेल सुपर फूड है, राइट। ऐसा कुछ नहीं है, फैट फैट होता है। अगर आपका हेल्दी है, आपका रिस्क नहीं है तो घी ठीक है, उसमें विटामिन डी होता है, हेल्दी होता है, राइट। अगर आप ठीक का अमाउंट खाते हो, राइट। इंडिया में एक्चुअली नॉर्मली फैट का कंजम्पशन ज़्यादा होता है क्योंकि हमको पता नहीं चलता।
ये अमेरिकन हार्ट एसोसिएशन बोलता है कि हर महीने में एक इंसान आधा लीटर तेल खाना चाहिए। आधा, उसको सिंपल सा बताता हूँ, एक दिन में एक टेबल स्पून,
बस।
एक टेबल स्पून बस।
<laughs> बस।
अब आप सोचो कितना बिस्कुट खाते हो, बिस्कुट में इतना ऑयल होता है, राइट, हर चीज़ में ऑयल होता है, आपको पता भी नहीं चलता।
तो हर शाम समोसे पकौड़े खाए जा रहे हैं हमारे यहाँ तो।
और उस हाँ समोसे पकौड़े और और फिर इतना तड़का में इतना तेल डाल दिया, उसके बाद आप दाल तड़का, दाल मखनी,
<laughs> हाँ, फिर दाल में मज़ा नहीं आता जब दूसरी बार गर्म होती है ना तो फिर ऐसे ही नहीं खाई जाती वो।
हाँ वही। सो अपना फैट का कंजम्पशन बहुत ज़्यादा होता है, तो उसका भी ख्याल रखो। इसमें सिंपल सी चीज़ है, अनकॉन्ट्रोवर्शियल है, प्रोटीन बढ़ाओ। उससे को इंडिया में पर कैपिटा प्रोटीन कंजम्पशन बहुत कम होता है। इंडियन डाइट, जो लोग नॉनवेज भी खाते हैं उनका भी प्रोटीन कंजम्पशन कम ही होता है, राइट। जैसे आपने अब चिकन करी खा लिया तो ऐसा नहीं कि उसमें पांच पीस चिकन आपको मिल गए, बस वो टेस्ट के लिए रहता है, एक वो एक पीस मिल जाएगा आपको, राइट। जो फिश करी खाते हैं वो बस उसमें दो पीस हो गए और आपको कुछ नहीं मिलेगा, वो टेस्ट के लिए, हाँ मसाले खा रहे हैं ना।
बाकी तो मसाले ही खा रहे हो।
तो आप प्रोटीन डेलिबरेटली इंक्रीज करो, उससे आपका बेस्ट हेल्थ बेनिफिट्स होगा। मतलब अगर या कोई किसी को डॉक्टर नहीं जाना है, एक यूनिवर्सल एडवाइस देना है, प्रोटीन बढ़ाओ, राइट।
बस।
एक ही कंडीशन है, मतलब अगर आपका कोई स्पेसिफिक किडनी प्रॉब्लम है, ये सब है, तो प्रोटीन बहुत बढ़ाने से प्रॉब्लम हो सकता है, यूरिक एसिड, प्यूरिन प्रॉब्लम हो सकता है, मतलब बट जनरली एवरेज हेल्थी लोग जो हैं, इंडियन डाइट में प्रोटीन कम ही होता है, तो आप डेलिबरेटली उसको बढ़ाओ, कार्बोहाइड्रेट कम करो, फैट कम करो, प्रोटीन बढ़ाओ और सब्जियां खाओ। सब्जी मतलब आलू सब्जी नहीं है, <laughs> हरी सब्जी, राइट, मतलब टमाटर, प्याज, हाँ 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 हाँ, मतलब वो भी ऐसे नहीं कि आप पालक ही पालक खा रहे हो तब तो किडनी स्टोन होगा, राइट।
हरी सब्जी, ये वाकई सही बात है, हरी सब्जी खाने से फायदा होता है। ठीक।
तो आपको थोड़ा बैलेंस, मतलब टमाटर खाओ, ये सब, जितना जितना मल्टीपल वेजिटेबल्स।